की छत पर साउंड। पढ़ो रोज हनुमान चालीसा, करो त्रिकाल संध्या में ब्राह्मण हूँ। ये चोटी रखता हूँ, डेढ़ हाथ की लंबी, जनेऊ पहनता हूँ, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन किया है मैंने आज तक। मुझे दुख होता है इसलिए मैं तेज आवाज़ में बात कर रहा हूँ। लगाओ आप अपने घरों पर, उठो सुबह चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में, करो हनुमान चालीसा का पाठ, करो दोपहर में, करो त्रिकाल। अजान सुबह कितने बजे शुरू होती है? पाँच बजे शुरू होती है। अगर ये वास्तव में हिंदू हैं, सच्चे हिंदू हैं, हमारे सनातन की परंपरा यही है। हमारे सनातन में सुबह सवा चार बजे चार बजे ब्रह्म मुहूर्त शुरू होता है। ब्रह्म मुहूर्त की बेला में उठने की परंपरा है, विधान है। अरे सुबह चार बजे हम उठने के लिए हमारे गाँव में मुर्गे पाले जाते थे, सुबह जो कुकड़ू की बांग देते थे भाई, अलार्म लगाते थे। अरे उनकी पाँच बजे बढ़ती है, तुम क्यों नहीं उठ जाते हो? अगर तुम्हें इतना ही शौक है, तुम क्यों गली गली लेकर के वो साउंड लेकर के घूम रहे हो? मैं कहता हूँ ये जो तथाकथित हिंदू हैं, नफरती के रस में डूबे हुए हाँ है, ये बड़ी अच्छी बात है, लेकिन किस संदर्भ में हो रहा है ये सवाल है। और उस सवाल का जवाब ये है कि ये जो चालीसा हो रहा है, ये चालीसा नहीं तो राम के समर्पण में हो रहा है, न हनुमान जी की भक्ति को जागृत करने के लिए हो रहा है।
आप इसको कैसे कह सकते?
ये मैं बिल्कुल कह सकता हूँ, ये हनुमान चालीसा इस देश के मुसलमानों को, एक कम्युनिटी को टारगेट करके और पूरी दुनिया में ये संदेश देना चाहते हैं कि हम हिंदुओं के मसीहा हैं। मैंने आपसे पहले भी कहा था और मैं फिर कहता हूं कि ये हिंदुओं का यदि सबसे बड़ा कोई दुश्मन इस देश में है तो वो बीजेपी और आरएसएस है। धर्म का कोई सबसे बड़ा दुश्मन है तो वो बीजेपी और आरएसएस है। ये देश को समझना होगा, देश के लोगों को जानना होगा। सात साल राज करने के बाद बीते सात आठ सौ सालों में कभी हिंदू खतरे में नहीं था, धर्म खतरे में नहीं था, सनातन संस्कृति खत, खतरे में नहीं थी। आज तुम सात साल के बाद आए हो और तुम जो है हिंदू मुसलमान हलाल झटका पटका लटका ये सब बोल बोल करके, ये सब नफरत फैला फैला करके यार तुम ये बताना चाहते हो कि हिंदू खतरे में है ना? हिंदू खतरे में नहीं है। हाँ, यदि तुम ये नहीं करोगे दोस्तों, तुम्हारी कुर्सी जरूर खतरे में है, क्योंकि तुम्हें मालूम है इसी से ही हमारी सत्ता है, इसी से ही हमारी कुर्सी है। और एक चीज मैं और।